अब Search Engine Optimization बेसिकली क्या है? देखिए, अभी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर गूगल देख रहे हैं, तो गूगल बेसिकली एक सर्च इंजन है। अब सर्च इंजन का मैकेनिज्म कैसे होता है कि सर्च इंजन कैसे परफॉर्म करता है? सर्च इंजन की बैक एंड के ऊपर इंडेक्सेस होती हैं। इंडेक्स को अगर हम उर्दू में उसका तर्जमा करें तो वो फहरिस्त होती है। तो वो बेसिकली इमेजेस की, वीडियोस की और वेबसाइट्स को अपने अंदर जो है वो उसकी एक फहरिस्त मुरतब करता है, जिसको हम इंडेक्स कहते हैं। उन इंडेक्सेस के अंदर हर वेबसाइट की रैंकिंग होती है। जो गूगल ने टीओसीज बनाए हैं, जो एसओपीज बनाए हैं, उनके अकॉर्डिंगली जो है वो गूगल या कुछ इनके अल्गोरिदम्स होते हैं, उनके अकॉर्डिंगली जो है वो गूगल वेबसाइट्स को रैंक करता है। इसकी हम एक एग्जांपल लेते हैं। सपोज देखें, यहाँ पर मैं फाइंड आउट करता हूँ कि आईफोन ट्वेल्व, आईफोन इलेवन प्रो रिव्यूज, ठीक है जी। अब मुझे आईफोन सपोज खरीदना है और मैं ये जानना चाहता हूँ कि आईफोन 11 प्रो कैसा मोबाइल है, तो मैं इसके बारे में जो है वो रिव्यूज चेक करूंगा कि जो बड़ी-बड़ी कंपनीज हैं वो इसके बारे में क्या रिव्यूज देते हैं। ये एक कीवर्ड यहाँ पर मैंने सर्च किया। अब इस कीवर्ड के अकॉर्डिंगली देखें, यहाँ पर ये पहली वेबसाइट हमें शो हुई टेक रडार, कुछ वीडियोस शो हुई। सेकंड वेबसाइट जो है वो है जी हमारी टॉम्स गाइड, थर्ड जो है वो है हमारी जीएसएम अरीना, और ये फिर कुछ जो है वो स्टोरीज आ गई यहाँ पर। फिर द वर्ज है, उसके बाद मैशेबल और फिर बहुत सारी। तो बेसिकली आपको बताना मकसूद ये था कि कीवर्ड जो है वो कीवर्ड्स के ऊपर seo बेस करती है। किसी भी कीवर्ड के ऊपर आप अपनी वेबसाइट को रैंक करते हैं। अब आपके माइंड में एक क्वेश्चन आएगा कि हम किसी भी कीवर्ड के ऊपर अपनी वेबसाइट को रैंक करें तो उसका उस वेबसाइट को क्या फायदा होगा। तो देखिए, मैं आपको दिखाता हूं कि गूगल की मंथली ट्रैफिक कितनी है। ठीक है, ये देखिए जी, 84.20 बिलियन ट्रैफिक है गूगल की मंथली। ये अप्रॉक्सीमेटली है, एग्जैक्ट नहीं है। ठीक है, अगर इतनी ट्रैफिक है और कोई वेबसाइट टॉप रैंक कर जाती है, नंबर वन के ऊपर रैंक कर जाती है, तो आप ये देखें कि सपोज करते हैं कि हमारे इस कीवर्ड की इसकी टोटल ट्रैफिक जो है वो वन परसेंट है टोटल ट्रैफिक। ठीक है जी, अब 84.20 बिलियन का आप वन परसेंट अगर ले लें, ठीक है, तो ये कुछ मिलियंस के अंदर बनता है। तो होता ये है कि जो वेबसाइट टॉप रैंक कर जाती है उसे टोटल ट्रैफिक का 70% मिल जाता है, 20% जो है वो सेकंड और थर्ड को मिल जाता है और 10% जो है वो बाकी वेबसाइट्स को मिलता है। इसीलिए जो कंपनीज हैं वो seo एक्सपर्ट्स को हायर करती हैं और ये लॉन्ग टर्म प्रोजेक्ट होते हैं, शॉर्ट टर्म प्रोजेक्ट नहीं होते।
इसमें अगर आप कंपनी को अच्छी सर्विसेज प्रोवाइड कर दें तो कंपनी आपसे पाँच पाँच साल, सात सात साल, दस दस साल भी काम करवाती है और वो परमानेंटली आपकी क्लाइंट बन जाती है। एक और चीज आपको यहाँ पर बताता चलूं कि Seo जो मोस्ट डिमांडिंग सर्विसेज हैं इस वक्त मार्केट में, टॉप फाइव या टॉप थ्री भी अगर आप कहें तो वो भी गलत नहीं होगा, उनमें से एक है। तो इसको सीखने का फायदा क्या है कि आपको इंटरनेशनल क्लाइंट जो है वो पे करता है और इंटरनेशनल क्लाइंट जब आपको पे करता है तो वो अच्छी कैपेसिटी में पे करता है। इसी तरीके से गूगल क्योंकि सबसे फेमस सर्च इंजन है, इसके अलावा माइक्रोसॉफ्ट का एक सर्च इंजन है जो कि बिंग के नाम से है। ये देखिए, इसका भी बिल्कुल सेम बिहेवियर है, ये सेम कीवर्ड जो है वो हम बिंग के ऊपर भी सर्च करते हैं। ये देखिए, ये देखिए, अब इसने क्या किया बिंग ने, ये देखिए माइक्रोसॉफ्ट बिंग है, इसे सबसे पहले आपको वीडियोस दी, इसको लगा कि इस टॉपिक के ऊपर वीडियोस ज्यादा फायदा देंगी। यहाँ पर भी टेक रडार लीड पर है, उसके बाद गैजेट रिव्यूज हैं, फिर पीसी मैग है और टॉम्स गाइड है और फिर बहुत सारी वेबसाइट्स। ठीक है जी, इसकी भी ट्रैफिक मैं आपको दिखाता चलूं, ये देखें इसकी ट्रैफिक है जी, आ, ये देखें जी 923 मिलियन, और अगर 923 मिलियन का हम कम से कम वन परसेंट भी काउंट करें तो इसका वन परसेंट भी नौ लाख तेईस हजार बनता है। ठीक है जी, नौ लाख तेईस हजार की, सॉरी, नौ लाख तेईस हजार की ट्रैफिक अगर आपके, आपकी वेबसाइट रैंक कर जाती है तो उसका सेवेंटी परसेंट अगर आपको मिल जाता है तो आप सोच सकते हैं कि अगर आपका कोई बिजनेस है, स्टोर है, तो आपकी प्रोडक्ट ज्यादा सेल होगी। अगर आपकी सर्विसेज सेल कर रहे हैं तो आपकी सर्विसेज के ऑर्डर ज्यादा आएंगे, और अगर आपका ब्लॉग है, ब्लॉग के ऊपर ज्यादा ट्रैफिक आएगी और उसकी वजह से एडसेंस के थ्रू या स्पॉन्सर्ड पोस्ट के थ्रू आप अच्छा अर्न कर सकें। तीसरा जो एक फेमस सर्च इंजन है वो याहू है। याहू के बारे में, याहू मेल के बारे में तो आप तमाम लोग जानते हैं। ठीक है जी, अब याहू सर्च इंजन के बारे में भी आज मैं आपको बताता हूँ। याहू सर्च इंजन की भी बहुत अच्छी ट्रैफिक है। सेम कीवर्ड हम यहाँ पर सर्च करते हैं, ये देखिए। अब याहू के ऊपर थोड़ा सा डिफरेंट हो गया, अलेक्ट, अलेक्ट ग्रो है ये बेसिकली ना, ठीक है। अच्छा, अलेक्ट ग्रोसरी, ग्रोसी, ग्रोसेस शॉप, ठीक है। उसके बाद आ गया जी बी एच फोटो वीडियो, उसके बाद आ गया विजिबल, उसके बाद वॉलमार्ट, उसके बाद टारगेट, उसके बाद फिर बहुत सारी वेबसाइट्स जो है वो यहाँ पर शो हो रही। ठीक है जी, इसमें भी देखें इमेजेस भी आ रहे हैं, ये न्यूज भी आ रही हैं, वीडियोस भी आ रही हैं। तो ये सर्च इंजन जो है ये बेसिकली वेबसाइट को, वेबसाइट के ऊपर मौजूद इमेजेस को, उसके ऊपर मौजूद वीडियोस को जो है ये रैंक करता है। ठीक है जी। अच्छा, मैं आपसे इसका पोटेंशियल शेयर करना चाहूंगा कि अगर आप ये स्किल सीख लेते हैं तो आप इसको कहां पर सेल कर सकते हैं। ठीक है, आपको हम तीन मेथड सिखाएंगे। फर्स्ट मेथड हम आपको सिखाएंगे कि आपने लोकल क्लाइंट को Seo सर्विसेज कैसे सेल करनी है, अपने घर बैठे आपने लोकल क्लाइंट कैसे फाइंड आउट करना है, चाहे वो आपके शहर का हो, आपके प्रोविंस का हो, आपकी स्टेट का हो या आपके पूरे मुल्क में से कहीं से भी हो, उसको आपने कैसे पिच करना है और उससे आपने कैसे डील करना है। सेकेंडली इंशाल्लाह हम आपको सिखाएंगे कि सोशल मीडिया के ऊपर जो ओपन ओपन इंटरनेशनल क्लाइंट है उस तक कैसे आपने पहुंचना है, उसको कैसे पिच करना है, उसको प्रपोजल आपने कैसे देना है, उससे डील आपने कैसे मैच्योर करना है। थर्ड आपको सिखाएंगे, देखिए अभी आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं फाइवर। फाइवर एक प्लेटफॉर्म है, फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है, फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म है और फाइवर के ऊपर आप देखें कि ऑलरेडी ट्रैफिक है और यहाँ पर बायर जो है वो आता है जो आपकी सर्विसेज आपसे परचेज करता है। फाइवर की 58.80 मिलियन मंथली ट्रैफिक है। अगर हम काउंट करते हैं जी कि फाइवर के ऊपर आधा जो है वो सेलर है और आधा बायर है, तो 58 का भी अगर आप हाफ करें तो ये अप्रॉक्सीमेटली कोई 20 आ, कितना बनता है जी, ये बनता है 28 या 29 बनता है, ठीक है, एग्जैक्टली 29.4 मिलियन बनता है। अगर 29.4 में से Seo का डेली का जो विजिटर है Seo प्रोजेक्ट्स का, वो हम 0.5 भी मिनिमम लेवल पे हम अपने आप को कोई सब्ज बाग ना दिखाएं और हम 0.5 के रहते ऊपर रहते हुए भी देखें तो आपको डेली जो Seo से रिलेटेड ट्रैफिक है फाइवर के ऊपर जो परचेज करती है सर्विसेज वो तकरीबन इसके ऊपर है जी अढ़ाई लाख, ठीक है जी। तो अगर अढ़ाई लाख में से डेली तीन हजार भी ऑर्डर यहाँ पर प्लेस करते हैं तो आ, आप भी उनमें से एक हो सकते हैं जिसको वो ऑर्डर मिल जाए, ठीक है जी। तो फाइवर के ऊपर आपको कंप्लीट सिखाया जाएगा कि फाइवर की प्रोफाइल कैसे बनाई जाती है, इसको रैंक कैसे किया जाता है, इसके ऊपर सर्विसेज को कैसे लिस्ट किया जाता है। प्लस ये मेरा एक सेकेंडरी अकाउंट है, इसकी तीन से चार माह की अर्निंग है, वो मैं आपको शो करवा देता हूँ। ये देखें, आपको मोटिवेट करने के लिए कि फाइवर के ऊपर किस लेवल की अर्निंग आप कर सकते हैं। तो ये देखिए जी, ये फाइवर के ऊपर अप्रोक्सीमेटली पर मंथ के हिसाब से हमने कोई डेढ़ लाख रुपया पर मंथ के हिसाब से अर्निंग की हुई है, ठीक है। आप भी ये अर्निंग कर सकते हैं और डेढ़ लाख रुपया पर मंथ की जो अर्निंग है, ये आपको पता है पाकिस्तान में कॉर्पोरेट सेक्टर में जो अच्छे लेवल के ऊपर सैलरी काउंट होती है ये वो है। लेकिन आपको जो हमारा स्किल सिखाने का मकसद है वो ये है कि हम अनएम्प्लॉयमेंट जो है उसको खत्म करना चाहते हैं। हम ये चाहते हैं कि हर बंदा अपना बिजनेस करे, स्किल्ड हो जाए और वो स्किल जो है वो मार्केट में प्रोवाइड कर सके। लेकिन एक डेफिनेट सी बात है कि आप ये डेढ़ लाख रुपए की अर्निंग पहले महीने में नहीं कर सकते, आपको मेहनत करना है और आप छह महीने में इंशाल्लाह इस काबिल हो जाएंगे। अगर आप वैसे ही परफॉर्म करें जैसे हम आपको सिखा रहे हैं तो आपको इंशाल्लाह श्योरिटी देते हैं कि आप पांच से छह माह में इस काबिल हो जाएंगे कि आप एक लाख से डेढ़ लाख रुपया पर मंथ जो है वो अर्न कर सके। लेकिन दोबारा रिपीट कर रहा हूं कि आपको सबसे पहले फोकस्ड होना है और फोकस्ड होकर आपको सबसे पहले ये स्किल सीखना है।
अब मैं आपको दिखाता हूँ जी कि फाइवर के ऊपर लोग ऑलरेडी Seo की सर्विसेज कैसे सेल कर रहे हैं और कितने में सेल कर रहे हैं और इसका क्या पोटेंशियल है ताकि आपको आइडिया हो सके। तो यहाँ पर हम सर्च करते हैं जी Seo सर्विसेज, ठीक है जी। Seo सर्विसेज को हम सर्च करते हैं। ये देखिए जी $200 में सेल कर रहे हैं, $25 में, $595 में। और अगर ये मैं ओपन करके आपको दिखाऊं तो $595 में बेसिक पैकेज है, इसका स्टैंडर्ड पैकेज जो है वो $745 में है और प्रीमियम पैकेज जो है वो $995 में है और तीनों पैकेज वन मंथ के हैं। वन मंथ में आपने इनको डिलीवरी देनी है। ये सर्विसेज आप भी प्रोवाइड कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ पर देखें तो देखिए eight orders in queue, eight orders in queue का मतलब है कि आठ ऑर्डर अभी तक इन्होंने डिलीवर करने हैं। और अगर हम कंसीडर करते हैं कि जी वो वो जो ऑर्डर हैं वो 595 के ही हैं, तो ये देखिए मैं आपको कुछ कैलकुलेशंस करके दिखा देता हूँ। ये देखिए जी 595 मल्टीप्लाइड बाय 8, चार हजार सात सौ साठ डॉलर ये बंदा अभी अर्न करेगा अपने ऑर्डर्स डिलीवर करने के बाद। ये फाइवर का पोटेंशियल है। फाइवर के ऊपर रहते हुए आप बहुत अच्छे लेवल पे अर्निंग कर सकते हैं, ठीक है जी। अब मैं आपके साथ कोर्स आउटलाइन शेयर करना चाहूंगा। देखिए ये जो कोर्स है इसमें हम आपको ट्रेनिंग देते हैं जीरो लेवल से। हम आपको जीरो टू एडवांस लेवल की ट्रेनिंग्स देते हैं। वो तमाम लोग जिनका Seo से अभी तक कोई ताल्लुक नहीं रहा, उन्हें Seo के बारे में कुछ भी नहीं पता, या वो ब्लॉगर्स जो जिनके ब्लॉग्स हैं और वो अपने ब्लॉग्स को रैंक करना चाहते हैं, जिनके बिजनेस हैं वो अपने बिजनेस को रैंक करना चाहते हैं, या वो लोग जिनका हाईली इंटरेस्टेड है Seo के अंदर, वो तमाम लोग जिनकी बेसिक एजुकेशन लेवल मैट्रिक है वो इस कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। ये इस वक्त मार्केट में टॉप ट्रेंड्स के अंदर आती है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ जी हम आपको क्या क्या कुछ सिखाएंगे। देखिए सबसे पहले Seo का जो प्रोजेक्ट है वो दो टाइप के प्रोजेक्ट आपको मिलते हैं, एक न्यू वेबसाइट होती है और एक ओल्ड वेबसाइट होती है। ओल्ड वेबसाइट को आपने रीडिजाइन करना होता है Seo पॉइंट ऑफ व्यू से, और न्यू वेबसाइट की आपने स्ट्रैटेजी बिल्ड करनी होती है। बेसिकली ओल्ड की भी आपने स्ट्रैटेजी बिल्ड करनी होती है। तो इसमें सबसे पहले आपको प्लानिंग की जरूरत है ताकि आप प्रिपेयर्ड हो सके अपने प्रोजेक्ट के लिए। तो आपको इंशाल्लाह बताएंगे कि आपने ऑर्गेनाइज्ड कैसे होना है, आपने वेबसाइट का इंट्रोडक्शन कैसे लेना है, आपने क्लाइंट से जो कि वेबसाइट का मालिक है, ऑनर है, उससे कौन-कौन सा डाटा आपको कलेक्ट करना है, साइट की हेल्थ क्या होती है, आप टारगेटेड ऑडियंस कैसे फाइंड आउट करेंगे, वेबसाइट के गोल क्या हैं जो मालिक ने डिफाइन किए हुए हैं कि वो वेबसाइट से क्या चाहता है, और गूगल सर्च कंसोल का इंशाल्लाह आपको जो है वो एक इंट्रोडक्शन देंगे कंप्लीट। इस कोर्स में जो जो भी टूल्स यूज होंगे तमाम ऑनलाइन टूल्स होंगे, एक दो के अलावा ऑफलाइन टूल नहीं होंगे। 90% फ्री टूल होंगे, 10% पेड टूल्स होंगे।
पेड टूल्स आपको अभी नहीं कह रहे कि आप परचेज करेंगे, लेकिन जब आपका बिजनेस स्टेबल हो जाए, आपको मंथली तीन से चार अच्छे प्रोजेक्ट मिलना शुरू हो जाएं, तो तब आप पेड के ऊपर भी जरूर जाइएगा। इसीलिए पेड की भी आपको ट्रेनिंग जो है वो प्रोवाइड की जाए। जब हम प्लानिंग कर लेते हैं, प्रिपेयर्ड हो जाते हैं, उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है जी कि हम अपनी वेबसाइट का एक कंप्लीट Seo ऑडिट करते हैं, ठीक है। उसमें हम देखते हैं कि अगर हमारी ओल्ड वेबसाइट है तो उसके बैकलिंक प्रोफाइल क्या है, यूआरएल स्ट्रक्चर क्या है, उसके ऊपर कोई 301 रीडायरेक्ट जो है वो अप्लाई हुए हैं या नहीं हुए। अगर वो न्यू प्रोजेक्ट है तो वो वेबसाइट कैसी बनी हुई है, क्या वो मोबाइल फ्रेंडली है, सर्च इंजन के ऊपर वो कैसे शो हो रही है, इंडेक्सिंग उसकी हो चुकी है या नहीं हुई है, ये ऑडिट आपको कंप्लीट सिखाया जाए। थर्ड स्टेप में इंशाल्लाह हम सीखेंगे जी कि हमने अपने जो टॉप कंपटीटर्स हैं उनको कैसे फाइंड आउट करना है। उन टॉप कंपटीटर्स, देखें हर बिजनेस के कंपटीटर्स मार्केट में मौजूद होते हैं, और अगर आपकी वेबसाइट जो है वो शुरू में बीसवें नंबर के ऊपर रैंक कर रही है तो आपने पहले 19 को देखना है कि ये 19 आपसे ऊपर क्यों है। उन 19 में से टॉप कंपटीटर आपको कैसे फाइंड करना है, कौन-कौन से टूल्स यूज होंगे, इंशाल्लाह कंप्लीट स्ट्रैटेजी आपको सिखाई जाएगी। देखिए, मैंने शुरू में आपको बताया कि Seo जो है वो कीवर्ड्स के ऊपर बेस करती है, तो कीवर्ड रिसर्च जो है इसका मेन पार्ट है, मेजर पार्ट। अगर आपकी कीवर्ड रिसर्च अच्छी अच्छी है तो आप अपने किसी भी प्रोजेक्ट को रैंक कर सकते हैं और कीवर्ड रिसर्च की सर्विसेज को आप अलहदा से भी मार्केट में सेल कर सकते हैं। तो कीवर्ड रिसर्च में आपको बताएंगे कि Seo पॉइंट ऑफ व्यू से आपने प्रॉपर कीवर्ड्स कैसे फाइंड आउट करने हैं, कौन-कौन से टूल्स यूज होते हैं कीवर्ड को फाइंड करने के लिए, लोकल कीवर्ड्स क्या हैं, ब्रांडेड क्या हैं, नॉन ब्रांडेड कीवर्ड्स क्या हैं, टेक्निकल कीवर्ड्स क्या हैं, ये तमाम चीजें आपको बताएंगे। कंपटीटर्स के कीवर्ड आपने कैसे फाइंड आउट करने हैं, क्योंकि कंपटीटर्स भी बहुत सारी अच्छी चीजें कर रहे होते हैं, अगर उनमें से कोई चीज अडॉप्ट करनी है तो वो आपने कैसे करनी है, ये भी इंशाल्लाह आपको बताएंगे। और इन कीवर्ड्स की लिस्ट में से फाइनल कीवर्ड आपने कैसे फाइंड आउट करने हैं और कैसे आपको ये पता लगेगा कि ये इजीली रैंक हो जाएंगे, ये तमाम चीजें कीवर्ड रिसर्च में आपको सिखाई जाएंगी, प्रॉपर कीवर्ड रिसर्च आपको सिखाई जाएगी। जब आप कीवर्ड फाइनलाइज कर लेते हैं तो आपको वेबसाइट के लिए कंटेंट लिखना होता है। कंटेंट मैं आपको दिखा देता हूं कैसे होता है। ये देखिए जी, सपोज करते हैं हम ये टेक रडार को ही ओपन कर लेते हैं। तो टेक रडार को जब हमने ओपन किया आईफोन 11 प्रो रिव्यूज के लिए, तो आप ये देखें कि यहाँ पर ये रिटर्न फॉर्म के अंदर कंटेंट है, इसी को हम कंटेंट कहते हैं। और अगर इस कंटेंट के अंदर आप थोड़ा सा फोकस्ड हो तो यहाँ पर आप देखें कि आईफोन 12 प्रो ये कीवर्ड यूज किया, आईफोन 12, आईफोन 12 मिनी, ठीक है जी।
इसके अलावा आप देखें और भी बहुत सारे कीवर्ड्स हैं, iPhone XS, iPhone 11 pro case, ठीक है। तो ये कीवर्ड्स कैसे यहाँ पर यूज करने हैं, इन कीवर्ड्स के अंदर लिंक कैसे इंसर्ट होते हैं, एंकर टेक्स्ट क्या होता है, कीवर्ड क्या होता है, इनमें डिफरेंस क्या है, ऑन पेज SEO और यहाँ पर आपको सिखाई जाएगी कि उसके अंदर आपने इनबाउंड लिंक कैसे क्रिएट करने हैं। तमाम चीजें आपको दिखाई जाएंगी कि आपने कंटेंट अगर खुद लिखना है तो कैसे लिखना है, अगर आपने कंटेंट राइटर से लिखवाना है तो वो आपने कैसे लिखवाना है। ये तमाम डिटेल इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करें। नेक्स्ट स्टेप आ जाता है जी, देखें किसी भी वेबसाइट की रैंकिंग के लिए हम उसको दो कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं। एक है जी ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन और दूसरी है off page optimization. On page optimization ये जो कीवर्ड है ये आपको बता रहा है कि ये ऑप्टिमाइजेशन की वो टाइप है जिसमें आप वेबसाइट के ऊपर रहते हुए काम करते हैं। अब इसमें आपको कंप्लीट प्लानिंग बताएंगे, SEO ऑडिट बताएंगे, कंपटीटर का भी और वेबसाइट का भी ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से। यहाँ पर दो एक्स्ट्रा स्किल हम आपको सिखाएंगे कि आप इमेजेस को कैसे आपने रैंक करना है और वीडियोस को। यही जो वीडियोस की स्ट्रेटजी हम आपको सिखाएंगे यही आप youtube चैनल के लिए भी यूज कर सकते हैं। उसमें भी आपको गाइड करेंगे कि youtube चैनल के लिए ये वीडियो रैंकिंग की स्ट्रैटेजी आपने कैसे इंप्लीमेंट करनी है। उसके बाद इमेजेस के ऊपर आपने एडिशनल इंफॉर्मेशन जो है वो ऐड करनी होती है, वो आपने कैसे करनी है। उसके बाद आपको बताएंगे कि स्कीमा क्या होता है, स्कीमा कैसे इंप्लीमेंट किया जाता है, स्कीमा क्यों बनाया जाता है, स्कीमा को वेबसाइट के ऊपर कैसे अटैच किया जाता है, तमाम चीजें। और हम एक complete on page SEO audit करेंगे मोबाइल के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि देखिए आजकल सबसे ज्यादा जो ट्रैफिक है किसी भी वेबसाइट के ऊपर वो मोबाइल और टैबलेट से आती है, क्योंकि आजकल लोग लैपटॉप और डेस्कटॉप जो है वो कम यूज करते हैं। ठीक है जी। ऑन पेज ऑप्टिमाइजेशन के रिसोर्सेज आपके साथ शेयर किए जाएंगे, एक्सएमएल साइट मैप क्या होता है वो आपके साथ शेयर किया जाएगा। जब ये तमाम काम आप कर लेते हैं तो उसके बाद आपने वेबसाइट को ट्रैक करना होता है कि जो स्ट्रेटजी आपने वेबसाइट के ऊपर इंप्लीमेंट की है क्या वो स्ट्रेटजी अच्छे से वर्क कर रही है या नहीं कर रही है। अगर किसी स्ट्रेटजी को आपने चेंज करना है तो वो आपको बताएंगे कि आपने स्ट्रेटजी को कैसे चेंज करना है। लास्ट में बैकलिंक्स आ जाते हैं। बैकलिंक्स का प्रॉपर बिजनेस करना आपको सिखाएंगे। बैकलिंक्स के थ्रू हमारे स्टूडेंट six thousand dollar, five thousand dollar, four thousand dollar तक की अर्निंग कर रहे हैं। ये प्रॉपर बिजनेस है और किसी भी प्रोजेक्ट के लिए आपको ऑफ पेज SEO में बैकलिंक्स क्रिएट करने पड़ते हैं। आपको इंशाल्लाह बताएंगे कि बैकलिंक्स क्या होते हैं, बैकलिंक्स को राइट वे में कैसे क्रिएट किया जाता है, ट्रैक कैसे किया जाता है, बैकलिंक्स को क्यों क्रिएट किया जाता है, बैकलिंक्स के साथ कूपन का क्या ताल्लुक है, रेलेवेंट इंडस्ट्री क्या होती है, बैकलिंक का एनालिसिस कैसे करना है, इसके लिए जो आउटरीच के लिए जो टूल यूज होते हैं वो कौन-कौन से टूल्स हैं, उनको कैसे यूज किया जाता है, तमाम चीजें आपको सिखाई जाएंगी। तो ये स्टूडेंट्स आपका कंप्लीट जो है वो कोर्स आउटलाइन था। अब अगर आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन है, कोई भी कंफ्लिक्ट है, तो वो आप मुझसे शेयर कर सकते हैं, आप मुझसे क्वेश्चन कर सकते हैं। मिस काइंडली इन्हें गाइड कीजिएगा कि ये मुझसे किस तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं ताकि मैं इनकी जो भी कंफ्यूजन है उसे क्लियर कर पाऊँ।
सर मैं आपको होस्ट बना रही हूँ। स्टूडेंट्स अगर आप लोगों का कोई भी क्वेश्चन है तो काइंडली आप सर से डायरेक्टली पूछ सकते हैं। सर मैंने आपको होस्ट बना दिया है।
जी ठीक है जी स्टूडेंट्स, आपका अगर कोई भी क्वेश्चन है तो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। बिल्कुल हेजिटेट मत कीजिएगा, किसी भी किस्म की कोई हिचकिचाहट मत रखिएगा कि मुझे ये पूछना चाहिए या नहीं पूछना चाहिए। अगर आपके माइंड में किसी भी टाइप का कोई भी क्वेश्चन है तो आप बिल्कुल पूछें। जी उमर सलीम, आपने रेज हैंड किया, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मिस आप उतनी देर इन्हें फीस के बारे में और बाकी तमाम चीजों के बारे में बता दीजिए।
ओके सर, मैं इन्हें अबाउट ट्रेनिंग के गाइड कर देती हूँ। स्टूडेंट्स ये वन मंथ का ट्रेनिंग प्रोग्राम है, थाउजेंड पर कोर्स फीस है, जो कि आप इजी पैसा और जैज़ कैश के थ्रू सबमिट करवा सकते हैं। सॉरी स्टूडेंट स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को बताती चलूं अबाउट ट्रेनिंग के, ये वन मंथ का ट्रेनिंग प्रोग्राम है, फिफ्टीन हंड्रेड पर कोर्स फीस है, जो कि आप इजी पैसा और जैस लोगों को व्हाट्सएप ग्रुप की सपोर्ट दी जाएगी, फेसबुक ग्रुप की सपोर्ट दी जाएगी, जिसका लिंक मैं आप लोगों को चैट बॉक्स में सेंड कर रही हूँ। आप इसे ज्वाइन करेंगे। ये लर्निंग विद अर्निंग का ऑफिशियल फेसबुक ग्रुप है। स्टूडेंट्स व्हाट्सएप ग्रुप में आपको आफ्टर एनरोलमेंट ऐड कर दिया जाएगा, जहां पर आपको हर लेक्चर की रिकॉर्डिंग प्रोवाइड की जाएगी, पेड सेशन के लिंक्स दिए जाएंगे ताकि आप इजीली अपनी क्लास को अटेंड कर सकें, मेंटोर की सपोर्ट दी जाएगी। वहां पर आपको software free of cost install करवाए जाएंगे, इंस्टॉलेशन में जो जो मसले मसाइल आएंगे उन्हें सॉर्ट आउट करवाया जाएगा, लेक्चर में जो जो मसले मसाइल आएंगे उन्हें भी सॉर्ट आउट करवाया जाएगा। और स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को बताती चलूं कि आफ्टर ट्रेनिंग आप लोगों को Punjab information technology board plan nine की तरफ से सर्टिफिकेट भी दिया जाएगा, जो कि सॉफ्ट कॉपी में भी होगा और हार्ड कॉपी में भी होगा। मैं अगेन बताती चलूं, फिफ्टीन हंड्रेड पर कोर्स फीस है। अगर आप इस कोर्स में एडमिशन लेना चाहते हैं तो जहां से आज के डेमो सेशन का आपने लिंक लिया वहीं पे कांटेक्ट करेंगे, वो एनरोलमेंट के अबाउट आपको गाइड करेंगे कि कैसे आप इस कोर्स में एनरोल हो सकते हैं। स्टूडेंट्स मैं आप लोगों को बताती चलूं कि सेवन्थ नवंबर से आपकी क्लासेस, आज आपका ओरिएंटेशन पेड सेशन होगा। अगर आप लोग इनरोल हो चुके हैं तो जरूर उस क्लास को भी अटेंड कीजिएगा। अपना ढेरों सारा ख्याल रखिएगा, मिलते हैं पेड सेशन में। अल्लाह हाफिज। थैंक यू सर, अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।
अल्लाह हाफिज।